नमस्कार, welcome to my channel hema kitchen healthy food में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो ये देखिए दोस्तों, मैं खेत में आई हूँ सब्जी लेने। इस समय ओस पड़ने लगा है, शाम का समय हो चुका है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ कितना हरियाली है, चारों साइड में बहुत ही अच्छा लग रहा है। जानवर लोग आके लीलगाय लोग बहुत नुकसान करते हैं, इसके लिए देखिए चारों साइड से बांस और तार से घेरा गया है। हमारे खेत में बहुत ज़्यादा फुलावर गोभी तैयार हुआ है, आप लोग देख सकते हैं कितना गजब लग रहा है, एकदम पूरा फैला हुआ है पत्ता। और ये देखिए पास से कितना बढ़िया से खिला हुआ है फूल। दोस्तों जो मांगता है हम लोग दे देते हैं गांव में। तो ये देखिए बहुत अभी तैयार है। यहाँ देखिए दो पेड़ फुलावर गोभी यहाँ तैयार है। लहसुन के मेड़ी पे बहुत ही ज़बरदस्त पेड़ है इसका, एक से एक यहाँ है गोभी, देख सकते हैं कितना गजब लग रहा है देखने में। इतने बड़े-बड़े हो गए हैं कि दोस्तों मैं जितना बनाऊंगी तो हमारे घर में खाने वाला इतना कोई नहीं है, दो तीन लोग हैं तो बहुत ज़्यादा हो जाता है। एक फ्लावर गोभी हम कम से कम तीन चार बार बनाया जाता है। ये देखिए पास में एक छोटा फूल है तो यही हम लेंगे। बच्चे भी दोस्तों खाते खाते फुलार गोभी उब गए हैं, पकौड़ी, पराठा, सब्जी। तो मैं हर किस्म की रेसिपी बनाती हूँ खाने के लिए, फिर भी अब वो लोग बोलते हैं कि अब नहीं बनाना। ये देखिए लहसुन हमारा जो है कि निराने गोड़ने लायक हो गया है, अब इसे गोड़ा जाएगा। बारिश की वजह से देखिए आलू की खेती ख़राब हो गई है, जो गवा था एकदम सूखने लगा है, पत्ते सब सूख गए हैं एकदम। अब इसकी खुदाई होगी तो हम इसका वीडियो बना के अपलोड करेंगे, आप लोग देख लीजिएगा। ये देखिए इतना हमने भैंस के लिए चारा काटा हुआ है और सोया लिया है, पालक, हरा धनिया, लहसुन, प्याज हरा, फुलार गोभी हमने बहुत छोटा लिया हुआ है, आप लोग पास से देख सकते हैं। इस समय सरसों और गेहूं का फसल बोया गया है। तो देखिए हरी हरियाली यहाँ पर है बहुत अच्छे से। इतना आलू के खेत में बचा हुआ था खेत, तो हम लोग इसमें बो दिए हैं गेहूं, आप लोग देख सकते हैं हरा भरा है, अभी इसकी सिंचाई हुई है। ये देखिए दोस्तों दिन डूबने वाला है, बहुत शाम हो चुकी है। तो चलिए चलते हैं घर लेके सारी सामग्री को। आज मैं कोई रेसिपी नहीं बना पाऊँगी। ये देख सकते हैं दोस्तों खेत में मूली है, तो अब कोई खा नहीं रहा है, तो अब इसे हम लोग उचार कर फेंक दे रहे हैं। प्लीज़ दोस्तों आप सबसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, एक प्यार से कमेंट करिएगा। अब मिलते हैं इसी प्रकार से दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, बने रहिएगा चैनल पर।